साथियों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। तो भाई फ़िलहाल मौजूद हैं आर्य नगर hisar में। आप पिछले दो तीन दिन से वीडियो देख रहे हैं और हमारे चैनल पर भी पीछे आपने वीडियो देखी होगी, एक महक जो तेरह साल की बच्ची थी उसके साथ किस तरीके से जो भाई दरिंदगी हुई है। फ़िलहाल मैं घटनास्थल पर मौजूद हूँ और ये आर्य नगर की डिग्गी एक बार दिखा दे भाई। यहाँ पर मतलब ये किकरें वगैरह खड़ी हैं, बहुत जंगल टाइप यहाँ पे है, लेकिन बच्ची की डेथ होने के कारण यहाँ पे जो मतलब उसकी डेड बॉडी मिली है, इस कारण थोड़े ही मतलब पैरों के वहाँ पर ये हो गए, लेकिन पहले यहाँ पर बहुत ज़्यादा जंगल टाइप था भाई। तो मैं आपको पूरी स्टोरी बता दूँ, बच्ची जो तेरह साल की महक थी उसकी भाई डेथ हुई है या फिर कैसे क्या कुछ हुआ वो उस बात की अभी तक पुष्टि नहीं हो पाई है। लेकिन यहाँ पर भाई उस बच्ची की जो डेड बॉडी है यहाँ पर इस तालाब में मिली है, आप देख सकते हैं। और भाई गांव वालों का जो कहना है कि यहाँ पर पीछे जो महक के परिवार वाले हैं, उसकी चाची ताई है, उनके बिटोड़े भी हैं भाई यहाँ पे, ये पीछे है। और यहाँ पर उसकी डेड बॉडी मिली है इस तालाब के अंदर। और जो गांव वालों के कहना है कि डेड बॉडी तो इसके अंदर मिली है और एक चप्पल उस बच्ची की वहाँ पर उस कोने में मिली है भाई। और जो डेड बॉडी है वो आप सभी को भी पता है, जब हम डेड बॉडी को जो है पानी के अंदर डालते हैं तो वो लगभग भाई ऊपर आ जाती है पानी भर के। तो भाई वो महक जो बच्ची थी उसकी जो मतलब जो शरीर था वो अंदर ही था। तो कहने का मतलब ये है कि वो डेड बॉडी पानी में लगभग थोड़े समय पहले ही डाली गई थी। यदि ज़्यादा समय पहले हम लोग बॉडी को पानी में डाल देते हैं तो उससे क्या होता है कि हमारे अंदर पानी भर के तो ऊपर आ जाती है बॉडी। तो वो भाई अंदर मिली है इसके अंदर। और ये पीछे यहाँ पर एक बार आ जा भाई, यहाँ पर पीछे भाई एक बार बिटोड़े हैं जो ये मतलब महक के उनके परिवार वालों के ही बिटोड़े हैं। और जो महक बच्ची है वो तेरह साल की थी भाई। बहुत ही दरिंदगी मतलब पोस्टमार्टम में जो बताया गया है, जो उनके दादाजी थे उन्होंने जिस तरीके से बताया है कि बहुत मतलब मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकता, आप खुद सोच सकते हैं उस बच्ची के साथ कितना बुरा हुआ होगा, एक उस समय कितनी रूह कांपने वाली मतलब बात है भाई। और जो एक कुराड़ गांव में भी ऐसा ही हादसा हुआ था, जंगलों में छोटी सी बच्ची के साथ कितनी बड़ी दरिंदगी हुई थी, वहाँ पर उन्होंने बच्ची को जलाने की मतलब कोशिश की थी। haryana में ऐसी ऐसी घटनाएं आए दिन बहुत ज़्यादा घटनाएं देखने को मिल रही हैं भाई। मैं आपको वो तालाब दिखा देता हूँ जिसमें जो है बच्ची को जला के डाल, वो जिसमें उस लड़की को डाला गया था। यहाँ पर भाई बहुत ज़्यादा मतलब झाड़ बोझे थे, लेकिन प्रशासन का आवागमन हुआ है तो बार बार, तो इस कारण ये थोड़े टूट के अच्छे तरीके से मतलब हो गए हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है ये तालाब है और गांव वालों का कहना है कि यहाँ पर महिलाएं मच्छियों को दाना या फिर रोटी के टुकड़े या फिर कुछ भी वो डालने के लिए आती रहती हैं महिलाएं, लेकिन वो उस ओर डालती हैं, इस ओर नहीं डालती हैं। यहाँ पर झाड़ बोझे ज़्यादा होते हैं। तो एक बार दिखा दे भाई, इस कोने में जो है उस बच्ची की भाई जो पार्थिव शरीर था उसका वो यहाँ पर मिला था। और एक उसकी जो चप्पल थी वो तैर के उस कोने में चली गई थी, वो किसी गांव वालों ने निकाल के पुलिस वाले को दी थी। और गांव वालों का कहना है, अभी आपने पीछे हमारी वीडियो भी देखी है, गांव वालों का यही कहना है कि भाई जो जिस भी दरिंदे ने ये घटना की है वो मतलब एक निष्पक्ष जांच होनी चाहिए, दोषी को सज़ा मिलनी चाहिए और एक मिसाल बननी चाहिए इस चीज़ की भाई कि आगे कोई ऐसा करने की सोचे ना, और जो निर्दोष है वो बच जाए और जो दोषी है उसको सज़ा मिलनी चाहिए। यार एक सोचने वाली बात है, एक तेरह साल की बच्ची, आखिर उसका कसूर क्या था भाई? उसने तो पता भी नहीं होगा ऐसी चीज़ों का जो उसके साथ हुई हैं। मैं तो जो ये मतलब ऐसी ऐसी घटनाएं कर रहे हैं उनको एक ही बात कहना चाहूँगा भाई, थोड़ी ही वो तो देख लिया करो, थोड़ा सोच भी लिया करो। हमारे घर भी भाण बेटियाँ होती हैं वो, और आपके घर भी होती है, तो थोड़ा सोच के देखो भाई कितनी मतलब दरिंदगी होगी। एक तेरह साल की बच्ची नाबालिग, उसका आखिर क्या कसूर था? उसको मतलब वो भी कुछ बनती, वो भी कुछ करती अपनी लाइफ में, और उसको कुछ बनने से पहले ही मतलब ये दिखा दिया कि भाई उसकी लाइफ बिल्कुल ख़त्म कर दी। परिवार वालों का अब यही कहना है कि भाई जो दोषी है उसको सज़ा मिलनी चाहिए। हालांकि लगभग उनतीस तारीख को जो है उसकी डेथ मतलब यहाँ पर डेड बॉडी मिली थी, वो गायब है जो लगभग अट्ठाईस को हो गई थी। उसकी बुआ जी की शादी मतलब यहाँ पर बताई जा रही थी, तो वो शादी में से ही गायब हो गई थी। उसके बाद घर वालों ने जो है मतलब एफ आई आर वगैरह दी होगी, तो चौबीस घंटे के बाद आप सभी को पता है कि चौबीस घंटे का च-, समय देती है प्रशासन की, चौबीस घंटे में आपको बताएंगे, उसके बाद भी नहीं फिर, लेकिन उनतीस तारीख को यहाँ पर उनको उनकी डेड बॉडी मिलती है। और लगातार अब लगभग ग्यारह दिन से वो बैठे हुए धरने पे, वहाँ पर पूरे गांव के छत्तीस बिरादरी के सभी चाचा भतीजे वहाँ पर बैठे हुए हैं, लेकिन कोई संतुष्टिजनक बयान अभी तक सामने निकल के नहीं आ रही है, जिससे भाई घर वालों को या फिर गांव वालों को या फिर पूरे देश को जिससे ये हो सके कि भाई इन्होंने घटना की। तो प्रशासन से मेरी यही हाथ जोड़ के विनती है कि जो जिसने भी ऐसी घटना को अंजाम दिया है उसको भाई सज़ा मिलनी चाहिए और एक मिसाल बननी चाहिए, ताकि अपना haryana में ऐसी ऐसी घटनाएं ना होएं। और ज़्यादा मैं कुछ नहीं कहूँगा, बस यह वीडियो थी तारे के लिए शेयर कर दी, कि मैं अच्छा लग गया हो, कि मैं तो मैंने बढ़िया बात लग गई हो तो कमेंट इसके नीचे कर दियो। और भाई ऐसी ऐसी घटना होती रहे haryana में तो बहुत बुरा हाल है भाई, बस ज़्यादा कुछ नहीं। जय haryana, जय भाईचारा।